नमस्कार मेरा नाम बीना है और आप आईवी टीवी देख रहे हैं देखिए बिहार के सियासत में खासकर विजेपी में एक बड़ा बदला हुआ है एक नई जिम्मेदारी समराठ चौधरी को दी गई है और ऐसे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए वरिष्ट पत्रकाय उनको प्रोजेक्ट करना चाहती है और उसकी तयारी चाहती है सबसे पहले सवाल सर यह है निश्चित रूप से समराठ चौधरी जिनका नाम हम अफिसियल नाम भी बता देते हैं उनका नाम राकेश खुमार उर्फ समराठ चौधरी है तो ऐसे में समराठ चौधरी कि जाती समाच से आते हैं वह जो है सो एंडिये का उस पर लंबे समय से फोकस है लौकुस कॉंबिनेशन जो हम बार बार कहते हैं तो वह कुस्वाहा समाच से आते हैं और उनके पिता जी सकुनी चौधरी जो कुस्वाहा समाच के एक बड़े और कदावर नेता और बिहार मे जाने माना जाना माना चेहरा है सकुनी चौधरी सकुनी चौधरी की पत्नी पारवती देवी वह भी जो ऐसो मुंगेर खगड़िया के इलाके में और उधर के सिमांचल के इलाके में जाईएगा तो उनका निधन हो गया कुछ दिन पहले तो उनकी माता स्री का भी नाम बहुत प्रवती देवी का तो वह ऐसे में वह एक बड़ा चेहरा समराड चौधरी को खिलाक में प्रदेश अध्यक्ष भारतियंता पार्टी ने बना करके एक बहुत हमने मास्तर स्ट्रोक जिसको हम कहेंगे वह खेला इसमें कोई दोमत नहीं लेकिन एक बात और है इसमें बिना कि जद्यू की ओर से भी कुस्वाहा समाज के ही प्रदेश अध्यक्ष है उमेज कुस्वाहा इस पर भी हम लोगों को नजर रखनी के लिए हैं तो अगला सवाल यही है कि जित सरीके से पिछुड़ा अति-पिछुड़ा की राशनिती बिहार में हो रही है लागतार चर्च कुमार एंडिये को छोड़ करके महागटबंधन के फोल्ड में गये महागटबंधन के साथ में गये सरकार बनाए तो निश्चित रूप से जो उनका कोर वोट बैंक है वह उसमें नाराजगी है तो उसी नाराजगी को आपको सबसे बड़ा उदारन उपेंद्र कुस्वाह है जो जद्यू संसधिय वोट के रास्ते अध्यक्स थे वो जान रहे थे कि जो तीन जो उप्चुनाव के नतीजे आए पिधान सवा के उस पर जो वोट जो ट्रांसफर नहीं हो सका कुस्वाह समाज का इधर महागटबंधन में तो ऐसे में वह जानते थे इसी को देखते ह और हरियाना में आप जाएएगा तो गुजर और जाट का वोट एक दूसरे पर नहीं चड़ता है वही परिस्टिति यहां पर जादव और कुस्वाहा कुस्वाहा और जादव का भोट नहीं ट्रांसफर होता है जिसका परणाम आपको तीन बाइलेक्शन में आपको बिहार विजपी में तो नाराजगी भी नहीं चेलनी पड़ी जो पुराने नेता है उनकी नाराजगी नाराजगी बारे में क्यास बहुत दिनों से लग रहा है कि सम्राट चौधरी भारती जंता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के दावेदार है उसमें कहीं कोई दूम सम्राट चौधरी के जगह कोई दूसरा कोई बनेगा वो जनक राम की बात आ रही है जो भारती जंता पार्टी में है और पुर्व सांसद हैं और वो जनक राम को वहां पर उस जगह पर बठाये जाने की बात अब आ रही है तो यह इसलिए बहुत सारा कुछ पदलाव आप प्रवारी के प्रवारी है पार्टी मामलों के तो वो उनसे बड़ा अगर जिदी जो जब से एंडिये को छोड़ करके नितीज कुमार महागटबंधन के साथ गये हैं पूरी तरह से बिहार की कमान अब एक तरह से हम कहें तो अमित साह के हाथों में हैं अमित साह यहां एक से पहले भी लागातार वो भीहार आ रहे हैं तो यह देखिए कि जब से नितीज कुमार ने पाला बदला है उसके बाद से अमित साह एकदम पूरी उनकी निगा बिहार पर लगी हुए और एक चीज को बहुत बारीकी के साथ देख रहे हैं और उसको सौट आउट कर रहे है कहां पे कमजोरी कहां पे कैसे बेहतरी होगी और आज हम लोग डिसकसन कर रहे हैं समराठ चौधरी पर तो यह बात भी तो सब को बताना पड़ेगा ना कि उमेश कुस्वाहा भी तो जद्यू के हैं जो उसी समाज से हैं समराठ चौधरी के कुस्वाहा समाज से ही हैं तो व परदेस अध्यक्ष बनाया गया उमेश कुस्वाह को तो यह सब टोटल वोट का समिकरन है लौकुस समिकरन कोही साधने की पूरी तरह से कवायत है यह 10-12 परसेंट वोट जो है तो तो वो कहां जाएगा और यही लोग तो भी है कि उपेंद्र कुस्वाह भी जो अलग हैंगे तो एंडिया और मजबूत होगा और टोटल कुस्वाह का इंट्रेक्ट भोट जो होगा वो इंडिया के पक्ष में आएगा तो हजार चोबीस में यही पूरी तरह से रन नीति यह समझ में आ रही है देखिए एक नाम और भी जो एंडी के साथ हमेंसा लिया जाता है विजिपी के साथ लिया जाते हैं और वह है चिराग पासवान जैसा कि उपचुनाओं भी हुए थे उस दोरान चिराग पासवान ने समर्थन किया था बिहार में विजिपी का और अभी से कुछ दिन पहले भी उनका एक बयान आया था जिसमें उन्हों ने यह कहा था कि दो कि क्या सीम के तोर पर इनको प्रोजेक्ट किया जाएगा एक तरफ दाविदार के रूप में चिराग पासवान भी है तो कौन आपको क्या लगता है कि विजिपी कि को मौका देगी तेखिए वो तो NDA जो गठबंधन होगा एलाइंस होगा वह ताय करेगा इससे पहले हम ल चुराग पासवान डिये के फोल्ड में आते हैं या उपंद्र कुस्वाहा की जो बात कहरें को हुएल कि या पिर समराठ चोथरी को आगे करके लड़ा जाएगा तो भारती जंतापाटी निश्चित रूप से जो इस बार एक्सपेरिमेंट कर रही है उसमें निश्चित रूप से ऐसा लग रहा है कि समराठ चौधरी का चेहरा ही आगे करके वो चुनावी मैदान में उतरेगी और लेकिन सब से बड़ी बात है कि यह भी ही नहीं हो सकता है नरेंदर मुदी के नाम पर वोट मिलता है पार्टी मजबूती होती है तो दिश्चित रूप से नरेंदर मुदी के नाम पर ही चुनावी होगा हमको जहां तक लगता है कि एक और सवाल जो ki विजिपी से ही है मोधी मंदल विस्तार की लागतार चर्चाई हो रही है बाचीत हो रही है ऐसे में क्या संभावना है कि मोधी मंदल का विस्तार होगा और अगर विस्तार होता है तो बिहार के कौन से नेताओं की वहाँ पर एंट्री हो सकती है जब मिल सकती है देखिए निश्चीत रूप से जैसा अब तो एकदम अब क्रिश्टल क्लियर है कि अब जो ऐसो नरेंदर मोधी मंत्री मंडल का विस्तार हो अब तक तो कयास ही लग रहा था लेकिन जब से आज से और अभी से हम कहें कि जब से समराठ चौधरी के नाम पर मुहर लग गई जेपी नड़ा जो भाजपा के रा जिस दिन भी वो तैय होगा और बिहार से कई नाम आपको कटते जुड़ते नजर आएंगे वो हम नाम नहीं बताना चाहेंगे कि फुर वो किर्करी होने लगेगी लोग को मने दस कोस्चन सवाल उठने लेकिन संजेज जैसवाल युसोप यहां पर प्रदे सद्यक्स थे व तो ऐसे में उनको निश्ची तुरूप से पुरुसकार के रूप में केंदर में मंत्री मंदर में सामिल किया जाएगा उसमें कहीं कोई दोमत नहीं है और तभी तो फिर अगर जिस एरिया से आते हैं पसिम चंपारंड के पुर्वी चंपारंड का यह राका है वहां से अग चिराग पासवान इंडिया फोल्ड में चुना का समय भी आ गया तो वह जिस तरह से उनको के टेगरी की सुरक्षा दी गई है सुरक्षा घरा बढ़ाया गया तो इतने कॉइंदेंस के सांथ खुद चिराग पासवान बार यह कहते हैं कि हम मोधी के सांथ है या फिर जो भी उपचुनाओ भीहार में हुए उसके दौरान उनने खुल कर समर्तन किया है तो यह तो दर्सारा है इसको उनकी जेड काटेगरी की या या प्लस सेकुर्टी जो है जो तना वो घेरे में है वो टाइट सेकुर्टी में तो वो सब को थोड़ी मिलता है तो उसी लिहाज से यह से लेकर कि दिल्ली तक कि उनकी सुरक्षा है तो जो प्रोटोकॉल के तहत यलो बुक्जर के तहत जो भी होता है तो वह उनको मिला हुए तो ऐसे में निश्चित रूप से चिराग पासवान की भी एंडिय में इंट्री होगी और उनको भी केंदर में हो सकता है संभवता उ जो कि अभी से कुछ दिन पहनी पाटी से अलग है और आजपी सिंग को लेकर तो यह भी कहा जाता रहा है कि जो मोदी है मोदी मंत्री मंदल में से ही किनी नेताओं के संपर्क में थे और इसके बाद ही वो पाटी को कमजोर कर रहे थे लागा था जदियू आरूप लगा तो लालन सिंग, राजीव, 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 लालन सिंग जो जदियू के राष्टी अध्यक्ष है उने कहा कि मजिस्ट्रेट चेकिंग हुआ उसमें पकड़े गए तो वो पकड़े कौन गए रसीपी सिंग पकड़े गए तो इसके बाद से उनको हटा दिया गया तो इसक ही तरुप से जब वो सिकूरिटी किसको प्रवाइड किया जाता है वह हम आपको बार-बार कर रहे हैं अब हम कहना नहीं चाहते हैं वो एंडिया के फोल्ड में आएंगे और एंडिया के लिए ही वो तमाम तरह की की बात वो कर भी रहे हैं जो उनका जो ब्यान देखिए ज वो कहीं ने कहीं वो जिस तरह से बात कर रहे हैं तो वो सम्तापाटी के कारेकाल से जो कारेकरता जो जदी उसे जुड़ा हुआ है उसको अगर जिदी कुछ नहीं मिल रहा है तो वो लॉलीपॉप पकड़ने के लिए नहीं बैठा हुआ है तो वही बात उपेंदर कुस्व सब लोग उनके लोग तैयारी भी कर रहे हैं और उनका ब्यान उनका हर चीज जो वो बोलते हैं कि नरे नरमोदी इसा कोई नहीं कर रहा है वो बिस्व के अस्तर पर नरे नरमोदी ने देश को मजबूती तो सब कुछ आर्सीप सिंगा भी क्रिस्टल क्लियर उसमें कहीं कोई दूमत नहीं यह लोग तो आपके एंडिये फोल में हैं यह तो अंडर्स टूर्ड हैसमें को दिकत नहीं है क्या नितीज को जटका देनी के लिए सम्राठ चौधरी को उधारा गया है प्रदेश अद्यक्श के तौर पे प्रजिक्ट किया है अधे प्रदेश अध्यक्ष की वो प्रमुक्ता के साथ उठाते थे और उसका जोरदार बने पूर जो हम कहें वो बिरोद करते थे सदन के अंदर भी सदन के बाहर भी तो ऐसे में वो एक कोर कसर छोड़ेंगे नहीं और वो निश्चीत रूप से वो नितीज कुमार के लिए यह परिसानी का सबब होगा क्यो सब्सक्राइब करोता है । यह प्रतिपक्शेंचे नहीं से यह से हैं रैंसे पहले मंत्री मंदल लेमें आने वाले समय में अगर जिछी तरूप से परिस परिसानी के लिए सब्सक्राइब दो हजार परचीस विदान समाद चुनाओ के पहले जिस तरह के आसार बिहार के सियासत में देख रहे हैं एक तरफ उपेंद्र कुस्वाहा पार्टी से अलग हो गए हैं जद्यू से आर्सीपी सिंग का प्रकरण पहले से चल रहा है ऐसे में चिराग ने भी ये कह दिया है कि एंडिये के साथ जाने वाले हैं दूसरी और समराठ चौधरी को एक बड़ी जिम्मिदारी दे दी गई है तो क्या लगता है कैसा होगा आने वाला अगामी चुनाओ जो है दोनों चुनाओ में किस तरह विजपी खुद को मजबूत कर पाएगी क्या होगा चुनाओी मैदा और आपको बार बार करें कि पूरी नजर बिहार पर है तो ऐसे में एक-एक पॉइंट को बहुत बारिकी के साथ हम इस साथ देख रहे हैं और तमाम तरह का जो आप देख रहे हैं जो बदला भारतिय अन्तापाटी में या जिसको अपने फोल्ड में लाने की इंडिया की मिल रहा है तो 2024 औ 2025 में महागटबंधन के लिए महागटबंधन जो इजी गोइंग समझ रहाता है इसको सोच रहा है कि नहीं तो हम क्लिन स्वीप है वह ऐसा नहीं कुछ होने जा रहा है है कि 2024 में देखिए लोकसभा का पूल जब भी होगा इनम सिंपल थेओरी है इसमें कि प्रश्पेक्टी पर वोट होता है उसमें कहीं आपको this but की बात नहीं होगी वह नरेंद्र मोदी के चेहरा पर कोई भी चाहता है कोई भी आद्मी चाहता है इतने भी बातचीत किये हम इसमें यही पता लग पाया है अब तक जो सर ने हमें बताया है कि अगामी जो चुनाव होने वाले हैं 2024 को लेकर उसमें राज़त या फिर महागडबंधन जद्यू के लिए जो तमाम तरह की पार्टिया हैं उनके लिए आसान नहीं होने वाला है क् साथ दलो के सांथ मिलकर नितिस कुमार ने NDA का सांथ चोड़कर महागडबंधन का डामन थामा है वैसे में विज़े पे भी अपनी पूरी तयारी कर रही है याने वाला वक्त बताएगा कि बिहार के सियासत में किस तरह के नए और बड़े फेर बदल हो रहे हैं आप इन घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉडर्न अमैनिटीज पटना में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिये हमारे नंबरों पर संपर